कि सभी दर्सकों को मेरा नमश्कार है और हमारे पास मुरत के लिए आये हुए हैं भोशपुरी इंडस्टी के बहुत ही बड़े डिरेक्टर आसीस बर्मा जी तो मैं चाहूंगा आसीस बर्मा जी से दोशब्द कि कुछ इस फिल्म के बारे में बोलें तो सर मैं जानना चाहता प्रुशी की बात है कि बनारस में फिल्मों का निर्माण जोर सोर से चल रहा है और काफी फिल्में यहां सूट हो रहे हैं जिसमें से एक फिल्म यह भी है आज से इसके भी स्टार्टिंग होगी फिल्म का जैसा कि टाइटल मुझे बताया गया नेट लव बहुत ही प्यारा अलो टाइटल है टाइटल सुनके ही कुछ लगा कि कुछ एक यूनिक सा होने वाला है तो मेरे भाई राम यारो जी और एक भाई अब यह और भी है नवीन कुमार जी लोग उसमें लीट कर रहे हैं और मेरे सुबकामनाय है और जो कि उसमें एक्ट्रेस है आप और रेकर मेरे सुबकामनाय है कि यह बहुत ही अच्छी पिच्चर बनाएं और यह पिच्चर एक मिसाल कायम करें और तमाम चीजों की कटनाईयों को सामना करते हुए एक ऐसी पिच्चर का भी निर्मान हो सकता है जिससे लोगों को दिशा मिल सकती है और पुरी टीम को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाशक मैं अगली पारी में चाहूंगा कि फिल्म के डिरेक्टर धीरत जी इस फिल्म के बारे में कुछ बताएं तो यह फिल्म कैसी है मतला विमोशनल है ड्रामा है कॉमेडी है क्या है मतलब सारा कुछ यह की फैमिली ड्रामा पुरा तो नहीं कह सकते हैं जैसे कि हमारे युवा आज के लिए इंटरनेट पे कहां तक जाते हैं अच्छा मतलब इस दसक की यह मूवी है और कुछ बताना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में सर जो हमारे दर्सक अब चलिए आपको मिलवाते हैं फिल्म के लीड एक्टर हमारे राम भीया जी से राम जी आप कुछ कही है फिल्म के बारे में अच्छी श्टूरी दैसे डारेक्टर साव ने बताया हमारे मिजू डारेक्टर अलसिस बर्मा सर ने बताया काफी इसमें और एक लग कहानी है इसमें मैं उकर लीड कर रहा हूं और अच्छी क्यों खशी इतनी डारेक्टर साव ने बताया कि यह कहानी है तो सुनने में आशर की और भी आपने कई फिल्में साइन करके रखी है तो मैंने एक तमिल्म की है जिसमें चैन्ने एक्सप्रेस है और मैं अभी इसलाल में यह व हम अब आप लोग से मिलवाते हैं फिल्म की अभिनेत्री इसे इनसे इनका पर्चे हम लोग खुछ जानेंगे तो मेडम आपका शुब नाम मेडम कुछ बताइए इस फिल्म के बारे में कुछ नॉलेज दीजिए दर्शिकों को अब मिलते हैं फिल्म के दूसरी अभिनेत्री से इनसे इनका पर्चे डालेंगे ठीक है बड़ाम आप कुछ बताईए अपने बारे में किसी के साथ मेरा ये डिपार्टमेंट कैमरे पे बहुत ही उन्दा डिरेक्टर डियोपी ज्यांजी यादो बहुत ही फाड़ू इनका डिरेक्शन भी रहता है और डियोपी भी रहते हैं और इधर पाइप डी पे एक और ड्रोन काम ले नहीं सकते क्योंगी ड्रोन उपर उड़ रहे हैं और सभी को एक ही साथ नमस्कार पड़ाम आप हमसे जुड़े रह दन्यवाद सब्बा कहर बाइ